शिवजी क्लबिंग और स्मोकिंग रिप्रेजेंट करते हैं। दिमाग खराब हो गया क्या? एक लिमिट क्रॉस करने वाली चीज़। हमसे ये चीज़ इंटेंशनली हुई है तो भाई उसको क्लैरिफाई करें। अभी हाल ही में रिलीज़ होने वाली पिक्चर का एक ट्रेलर आया है, nagarjuna की पिक्चर है, साउथ की पिक्चर है, और उसमें बॉलीवुड की जो छवि है एंटी HINDU की, वैसी कुछ चीज़ करने का प्रयास इसमें भी किया गया है। HINDU देवी देवताओं का अपमान करने का भी प्रयास किया गया है। तो मैं चाहता हूँ इस वीडियो को पूरा देखिएगा और उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए कि मेकर्स की तरफ से क्लैरिफिकेशन आए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष, आप देखते हैं TheQuestionHour Bharat. बहुत समय बाद कह लूँ या पहली बार कह लूँ, मुझे बहुत कंफर्म नहीं है कि ये ऐसा पहले कब हुआ था, क्योंकि अभी तक साउथ की इमेज रही कि साउथ भारतीय सिनेमा में एक ऐसा मतलब एक स्टैंड ले रहा है, इस तरीके से उभर के आ रहा है जो भारत के कल्चर को प्रमोट कर रहा है, सनातन धर्म को प्रमोट कर रहा है और एटलीस्ट सम्मान तो कर ही रहा है, ना कि बॉलीवुड वालों की तरह जहां वो शिव जी का मजाक उड़ा रहे हैं, देवी देवताओं का मजाक उड़ा रहे हैं, उनको लापता दिखा रहे हैं। और उसी एरोगेंस में उनकी इतनी सारी पिक्चरें फ्लॉप चली गई हैं कि उनको अंदाज़ा भी नहीं लग रहा है कि वो कितना नुकसान भविष्य में अपना कर देंगे। ऐसा कोई बड़ा स्टार नहीं बचा, चाहे आमिर खान हो, अक्षय कुमार हो, कोई भी, चाहे जॉन अब्राहम हो, बहुत लोगों की पिक्चरें फ्लॉप गई हैं और बहुत तो बहुत लोगों के एरोगेंस से गई हैं। अभी हाल ही में तापसी पन्नू की पिक्चर आई, फ्लॉप चली गई। उनका पिक्चर आने से पहले था हमें भी बॉयकॉट कराओ, हमें भी ट्रेंड होना है। अनुराग कश्यप बहुत, मतलब ये लोग ख़त्म हो जाएंगे एक टाइम के बाद। वही एटीट्यूड विजय देवरकोंडा ने भी दिखाया। अब उनकी पिक्चर को क्यों बॉयकॉट कराया जा रहा है, क्या पूरा सीन है मुझे नहीं पता, लेकिन उनका ये स्टैंड बार बार ये आ रहा है कि जिसको जो करना है कर लो, हम देख लेंगे देख लेंगे, फलाना ढिमकाना। उस पर बाद में आते हैं। पिक्चर में पहले कुछ ऐसा कंटेंट दिखाओ जो एक बहुत बड़ी कम्युनिटी को हर्ट कर दे, सेंटिमेंट्स को हर्ट कर दे, भारत के कल्चर को गलत तरीके से रिप्रेजेंट कर दे, देवी देवताओं का अपमान कर दे। उसके बाद ये एटीट्यूड भी दिखाओ कि जो करना है कर लो, हमें कोई मतलब नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं आपके पतन की ओर ले जाएगा। तो आज बात करेंगे कि जो पाँच अक्टूबर को रिलीज़ होने वाली फिल्म nagarjuna की, जो वहाँ के बहुत बड़े स्टार हैं, भारत के भी बहुत बड़े स्टारों में से गिने जाएंगे और बहुत सम्मान है उनका, उसमें वो लीड एक्टर है, इसलिए उनका नाम ले रहा हूँ मैं। तो उस पिक्चर में एक जगह सीन आता है क्लब का, डांस का, स्मोकिंग का, नशे का। उस सिनेरियो में आपको उस, उस वॉल में शिव जी की फ़ोटो नज़र आएगी। आपको जानकारी के लिए बता दूं कि पिक्चरों में हर एक सेकंड पे कौन सी प्रॉपर्टी कहाँ होगी, कौन सा आर्ट वर्क दिखाना है, क्या पर्पज़ है, हर चीज़ को इंटेंशनली लिख के, करके, प्लान करके ही दिखाया जाता है। तभी ये चीज़ें सीक्वेंस में होती हैं, पोस्ट प्रोडक्शन, प्री प्रोडक्शन, ये सब चीज़ें होती हैं कि कब क्या रखना है, कब क्या छाटना है, डायरेक्टर को, एडिटर को, तमाम पूरी टीम को पहले से पता होता है। ये सब कुछ इंटेंशनली होता है, कुछ झटके में ऐसे नहीं होता। और ऐसा क्यों किया गया, इस बात का तो मैं जवाब चाहता हूँ। शिव जी की एक छवि कि वो गांजा फूकते हैं, नशा करते हैं, भांग पीते हैं, भस्म लपेटते हैं, पहाड़ों पे रहते हैं, एक तरीके से इसको एक नेगेटिव उसमें कूल बनाने के लिए बहुत तरीके से लोग बहुत पोर्ट्रे करते हैं। तो भाई अगर वो गांजा फूकते हैं इसलिए आप गांजा फूक रहे हैं, तो उन्होंने दुनिया का सबसे डेंजरस, डेडलीएस्ट विष, जहर कह दें अगर आसान भाषा में, कालकूट, तो वो विष उन्होंने अपने गले में रखा था और अभी भी रखा है।
तो अगर आपको इतना ही उनको फॉलो करना है कि गांजा फूकना है उनके नाम पे, नशे सारे के सारे उनके नाम पे करने हैं, कूल लगना है, तो ये स्टेप भी अपना के देखिए, शायद पहुंच ही जाएंगे सीधा उनके पास। तो हो सकता है कि इसी नशा पताई स्मोकिंग को रेफरेंस में लेते हुए जो शिव जी की छवि बनाई गई थी बॉलीवुड के द्वारा या फिर जो भी कूल एक जनरेशन थी जिसके द्वारा बनाई गई थी, हो सकता है कि यहाँ भी स्मोकिंग, क्लबिंग, पब, डांस, ये सब चीज़ों के पीछे शिव जी का एक आपको पोर्ट्रेट देखने को मिलता है, एक वॉल पे पेंटिंग देखने को मिलती है। अभी तक हम लोगों को ये समझ में आता है कि साउथ इंडियन सिनेमा सिर्फ और सिर्फ इसलिए जाना जा रहा है कि भारत के कल्चर को प्रमोट, भारत के देवी देवताओं का सम्मान, सनातन संस्कृति का सम्मान, पंडित पुजारियों को अच्छी छवि में दिखाना, जो जो जैसा है वैसा दिखाना। और बॉलीवुड इसलिए अभी बदनाम हो रहा है कि तिलकधारी जितने भी होते हैं, भगवाधारी जितने भी होते हैं, उन सबको गुंडा ये वो, जैसे अभी शमशेरा में दिखाया, सुपर फ्लॉप चली गई। ऐसे और कई चीज़ें अभी पीके के चक्कर में, जैसे पीके में दिखाया कि शिवजी बिल्कुल डरपोक हैं, भाग रहे हैं, ये वो, मतलब अनाउंसमेंट हो रहा है कि फियरलेस शिवा, और वहाँ डरपोक कोई शिवा का कैरेक्टर आ रहा है, एक लिमिट क्रॉस करने वाली चीज़। अब उस वजह से इनकी लाल सिंह चड्ढा फ्लॉप हो गई, और सिर्फ वही कारण नहीं था, तमाम कारण थे उनके। तो ये मेरा एक अपना ओपिनियन था, मैं चाहता हूँ कि ये बात आप लोगों की नज़र में भी आए, मैं चाहता हूँ कि मेकर्स इस बात का जवाब दें, और अगर उनसे ये चीज़ इंटेंशनली हुई है या उसका कोई और मतलब है तो भाई उसको क्लैरिफाई करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया जाए, इस बात मासेस तक पहुँचे, मैं चाहता हूँ ऐसी बात हो। और किसी को लगता है कि किसी डायरेक्टर को लगता है कि ये ऐसा हम करके पब्लिसिटी स्टंट कर जाएंगे कि शिव जी की फ़ोटो बैकग्राउंड में देख के यहाँ स्मोकिंग चल रही, नशा पता ही क्लब चल रहा है। दुनिया की किस क्लब में शिव जी की फ़ोटो है भाई? शिव जी क्लबिंग और स्मोकिंग रिप्रेजेंट करते हैं। दिमाग ख़राब हो गया क्या? और अगर मैं किसी तरीके से गलत समझ रहा हूँ उस ट्रेलर को देख के, तो कृपया मुझे भी गाइडेंस दे दें भाई। अगर मैं गलत साबित हो गया मैं ये वीडियो हटा दूंगा, माफ़ी अलग से मांग लूँगा। लेकिन अगर डायरेक्टर्स ने, मेकर्स ने, प्रोड्यूसर्स ने, एक्टर ने, किसी ने भी इंटेंशनली कुछ करने की कोशिश की तो कृपया उस सीन को हटाएं और क्लैरिफिकेशन दें। वरना साउथ की जो इमेज है, जिस वजह से साउथ से इतना प्यार किया जा रहा है कि साउथ अनटच्ड है मुगलों के द्वारा, इसलिए बहुत अच्छे से ग्लोरीफाई करता है सनातन कल्चर को, वो छवि आप लोग मत बदलिए, उस छवि को बरकरार रखिए और बड़ा बनाइए। हम बहुत प्राउड फील करते हैं अपने साउथ इंडियन सिनेमा को लेके, तो उसको धूमिल करने की कोशिश मत करिए। फिर मिलते हैं अगले में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए।